शुप्रवाद बच्चों कैसे हो सब विधियार्च मीत्रों हिंदी के तास में आप लोगों का हार्दिक सागत है बच्चों आज हम एक नया वर्ण सीखने वाले हैं वर्ण है हमारा ख्ष ख्ष से चत्रिय तो सबसे पहले हम आज की दिनांक लिखेंगे एक अप्रिल दो हजा ठीक है चलो बच्चों यहाँ वीर शत्रिय है च शत्रिय ठीक है चलो बच्चों अब हम इन शब्दों को पढ़ते हैं च च से शमता च से चन च से चित्र च से चमा च से शीर और च ठीक है अब विद्यार की मित्रों यहाँ पर आप लोगों को ख्ष को अच्छे से लिखना है ठीक है और फिर आप लोगों को यहाँ पर देखो अलग अलग आकारों में ख्ष दिया गया है जीन आकारों में क्षा लिखा है उन्हें रंग से आपको भरना है ठीक है तो ये वाला क्षा जो हम आज सीखे है जहां पर भी है जैसे यहां तीकौन में है तो आप यहां रंग भरोगे फिर यहां रंग भरोगे तो जहां पर भी क्षय है उसी में आपको रंग भरने है ठीक है अब हम क्षय को कहां लिखने वाले है? एकदम बराबर हमारी हिंदी की नोटबुक में सब को पता है कैसे लिखना है है ना? चलो तो हिंदी की डबल लाइन की नोटबुक निकालो सब विध्यार्थी मित्रो, पहले आज की दिनांक लिखनी है, फिर हमने जो वरन लिखा है, वह हो, अब हम बड़ी लाइन में इसको लिखेंगे, ठीक है, जैसे मैंने बताया था, ऐसे करके इसकी पूँच घुमा दो, यहां से एक लाइन खीचको और शीरो रिखा, फिर से ऐसे क किया और फिर शीरो रिखा, बच्चो आप लोगों को क्ष़ से जो जो क्षब्द बनते हैं, उन्हें बोलते जाना है, जैसे क्षत्रिय, क्षमा, क्षमता, क्षण, ठीक है, तो इसी तरह से आप पूरा पेज भर कर क्ष़ लिखोगे, ठीक है, फिर मिलेंगे, तन्यवाद, बच्चो आपिक से जो इसटाना है, जैसे क्षेज जोंगे, बचल कर बादादाए तक मिलें रिखाना है, जैसे क्षेज न्युे मिलें जाप लोगोगे, जैसे थाल से एंप बनते हैं, झekत स्याआ है, प्यूद एहिसे ग्ड़ादारा इंए क्ष़ बीधार अलिधे, म्य